कि एलो बच्चो कैसे होगा इस अभी लोग तो आए होग कि आप लोग बहुत बढ़े चलते से पड़ाई करके कि अपनी क्लास्ट्रेंस में आने की पूरी तयारी कर चुके हो और नाइन दो फूरीद होगे यार मुझे पता है आप लोग है ना तो चलिए तो आज हम पढ़न हमारी यह सब क्या है सरकल है तो आपको मैं बता दूपर से बारे में बच्चो चैंप पोर्स आपके अगले साल के लिए एक प्रमास्त्र साबित हो थो सकता है ठीक है उसमें से आप खुद देख सकते हो क्या तगडे तगडे तजल रिजट आया है यार ग्लास 10 में और अभ वही से रहा है जो मैंनों ने पढ़ा है ठीक है तो चलिए वह कर लेते हैं बाद-बाद में तो बात करते हैं सर्कल की सर्कल इसको अल्पॉइंट इन प्ली विच आर एट कॉंस्टन डिस्टेंस तो जैसे मैंने एक पॉइंट है इससे सर्कल घूम रहा होगा तो यह क्या है सी जूर करेगा तो बराबर होता है यह सब पता है चलो तो पढ़ लेते हैं सर्कल के बारे में पहले कि सर्कल क्या है सर एक कॉंस्टेंट डिस्टेंस है जो रेडियस होती है उस पॉइंट से एक सर्कल बनता है यह सेंटर पॉइंट होता है यह रेडियस होती है यह वाला पार पंदेखक राएं पर दाइमेटर क्या होगी यह पड़िया वाली चो पूरी नहीं पता है पता है चाप फिर कुछ तरम देख लो कुछ बच्चों को अभी धिक्कत है यह आपके आने वाले कई सालों तक बैस जरूर है चलो नामेटर पता है रेडिया स्टेंजिट क्यों तो सब्सक्राब से रचके याप क्लास पढ़ोंगे फिर पीजा थे यह वाला पार्ट है जो सेंग्मेंट है यह वाला पार्ट है यह वाला बिस्केट को तोड़ दिया कैसे याद्रख सकते पर इसक्राइब जब्सक्राइ YOU जो अंधर पार होगा ठीक है फिर एक सबसे इंप्सेश कि भाई लाइन है तो वह अंगल गिरा रिया इंटर बात करता है रिलेशन की रिलेशन और साइज आप दो पॉर्ड एंड यहां पर बड़ा हो गया फिर और बड़ी कर निया और वार इच्छा यार जितनी जाओ ती बड़ी कर लो अगर मैं बिल्कुल ऊपर लिया हूं वालो यह रें एक हैं तो जितना नहीं एंगर पर अगर माली दो भराबर साइज की कौड दियुक्त करफकर डिवें ठेक हैं यह रिदिन्हों यह एक बराबर होगा तो जो चं कर रई पर In take his है तो यह एंगले क्या होगा है इपने आपी यह एकल होगा तो हम बोल सकते हैं इकव सकते हैं इसका इसका वाइस एवर्षा होग यह है ना कि वाइस से परसा का मतलब एंगल बनाबर है तो कॉर्ड भी बनाबर होगा तो आप बोलो कि एंगल डी ओस्ती क्या है सर यह गिवन है यह गिवन है तो क्या हुआ अधर एबी विल भी एक्वल स्टू इस ती ठीक है क्लियर चल आगे चलते हैं इस पर क्वेशन देख ल कोड जो है इकवल तो ये कостиna होगा आप बोलो कि सब्सक्राइब यह कितना है यह कितना होगा तो हमको यह तो पता है उसल во ए एंगल B O A एंगल A O D प्लस एंगल D O C प्लस एंगल T O B कि सो किसे की बराबर हो गई है तीं तो साथ के बराबर बी ओ एकिता है ब्योड ए सब्सक्षाइटा ए ओब कितना है 170 प्लस ए ऊब्लस चुरी दी ओसे बीकितना है प्रटीफ़ प्लस दीओ यही निकालना को कि इसको आगया पटाफ़ आपटाफ़ आंसर कर दो कमेंट में जल जीते तो साट हो गया और यह प्लास एंगल एंगल की वेल्यू है कितनी अंड्रेड डिग्री सो डिग्री यह वाले अंगल की मतलब की एक सिकोर्स टूप विच्छ इपोस्टू हंड्रेट क्लियर है चाह आगे चलता है पेंडिकुलर फॉर्म दे सेंटर और अब बहुत है कि कॉड है क्या है तरहिए एबी कॉड है ना प्रमत बोलना सब बताया नहीं हो एबी जब ओ एम जो है वो सेंटर से लाइन है आए तो यह जो लाइन होगी भाई या यह आपके कॉड को दो इक्वल पार्ट में कट करेगी और एंगल नब्बे डिग्री होगा ठीक है नोट कर लो यह यह भाई बहुत ज़रूरी है पूरे जिन्द की पर कहां आएगा यह कॉड यह सेंटर से लाइन है तो यह परकेंडिकुलर हो ठीक है और इकॉल बाट में डिस्ट्रिबूट करें ठीक है तो ठीक है तो यह इस पॉर्ड को बराबर पार्ट में बाट करेगी तो मतलब एम इस इस पॉस्ट टू बी इस प्रपेंडिकलर ली पर्पेंडिकुलर ली पर्पेंडिकुलर तो आबी ख्लिर है नको यह नको च्लो यह the straight line drawn from the center straight line drawn from the center O M bispect perpendicularly, perpendicular to A B, clear है, नको, नको, चलो हिया, the straight line drawn from the center, straight line drawn from the center to the circle, a chord, to a circle, a chord is perpendicular to the chord, जी लाइन जो बनार है, center की तरफ जहां से, काहा से, इस chord से, center की तरफ वो पर्पेंडिकुलर होगा, तो यह वाइस से वर्साइज है, तर, जना, भाइसे वर्साइज पता है, ना ना वुथका उल्टा, ठीक है, चब, तो एक क्वेशन दिखाय करते हैं, यहारी, क्या रोए, है, से, ती सेंटी मेटर, से, ती सेंटी मेटर की है, ती सेंटी मेटर, ठीक है, फिर रेडिया से 17 सेंटी मेर लिखाओ आए, प्राइंड दिस्टेंस प्रॉम दी सेंटर विए निकालना आपको यह ओए ठीक है क्या निकालना सर ओवल निकालना है अब बात बता हूं मुझे पहले तो आप लोग कि सर यह दो टुकुडों में पाट करेगा ना यह आधा यह आधा तो यह तो पंद्रा हो गया यह भी स्कूराइल प्लस एल का स्कूर यह किरता है 170 ठीक है यह उपटा हमें उसके बाद यह पता है हमें वेल नियुक्त पता है को चौर गैल करें तो सत्राइक कितना होगा आप बोलोकि सार्ण धोगा टूएत इन इंडगोस टूवेल पता ही निया सार दस्टोपच्छेस इस भी आप यह लागे लागे तू जोगा चॉसर स्क्वेर तो ओल हो जाएगा अंडरूट 12 सट विच इस इकोई स्टू प्लस माइनस का एट माइनस तो कड़ गया तो आप बोलोगे सब्सक्राइट सेंटीमेटर सेंटीमेटर में दिया हुआ सेंटीमेटर में मार्क करना है ठीक है चौर नेक्स्ट क्वेश्चन अगला क्वे सब्सक्राइब करते हैं और उसमें से यह माइनस कर दिया निकाल लोगे बहुत ही बढ़िया चलो करते हैं पहले क्या करो के सब्सक्राइंगल मैं इन ट्राइंगल कि एओ पी अंगे एओ पी इंगल A plus angle O plus angle P because अरे क्या लिपन जोड़ी लगाना पाइस तो फोले का न रहा है यहा उंगा था रहना आ रहा है कड़बाद कर रहो तो A o का स्क्राइर ना एका स्क्राइर क्या स्क्वेर इप्हाएर इस अठारा फोन क्या स्क्राइर इस अठारा अठारा सब्सक्राइब यह आपके पास बच्चेगा सर यहां पे यह जाएगा चार ना और यह आठ गया तो कितना बच्चा विटा यह कैसर 144 ठीक है अब लेते हैं ड्रांगल चिक्व ओ सीक्यू ले लोगा ती और वरापन ओ टी क्यों स्कॉर्ण प्लस टीक्यू स्कॉर अब Q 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 इसमें से क्या तो चाहिए दो गया तो जीरो यह क्या है वाण ठीक है और दिक्कत नहीं जीरो फोर ओक्यू तो टाकिया लाओ गया तो अंदर रूट वाण जिरो फोर हो जाएगा आपका ओक्यू ठीक है ओ अब आप मैने से मैने सब्सक्राइब पैर दो कि नुपक्या और झेंवा दो निकाल चलत पाट अब देखो पॉइंट मतलब क्यों होता है तूपाइंट इसका में आधर लाइन बनाने के मालों यह पॉइंट यह है पॉइंट यह ना लाइन बन जाएगी फिर बहुत एक पॉइंट एक पॉइंट से किते तर्कल पास होंगे जल्दी बताओ हो एक पॉइंट से किते तर्कल पास होंगे तो बच्चे बोल रहे हैं सर इन फाइट नाइंट कुछ बच्चे कुछ गलत भी बोल रहे हैं मुझे पता है कोई बास नी कुछ बच्चे करें हैं सर 1 2 34 गिनके है और चार बोल दीए है आई से अपना दिमांग चलाना अरे ऑइसा नहीं तो तो अभी वच्च बोलरहे वहाँ एक दो तीन चार थे तका कर रहे है एक दो तीन इस इन तीन नहीं है गलत बोल रहे है इस इससर और यहाँ आप कहेंगे स्थर इन फाइनाइट ठीक है अब मैंने का सथ तीन पॉइंट पर अब उनके सथ तीन पॉइंट से एक ही हो रहे हैं तो बता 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 सोचो सुचो चल्दी बता तरीक ही दिख रहा है और कोई बना सकता हूं क्या मैं अगर मैं इन तीनों नदी ढूंट वानर को वब रहा तो यह दूरी दूरी बराबर है तो बने बराबर ओते हैं अगर महलनों मैंने का ही इस पॉइंट ही दूरी बराबर है तो से इंच सीज होगा हूंगे तो इस तो इस तरीके से आप एंगल इस पर गिरा सकते हैं अभी देख लिए पिर आते हैं पर आप एंगल यह देखो इस पॉर्ट से एक एंगल सेंटर पर जा रहा है जा रहा है एक एंगल यह जा रहा है अब यह याद कर लो यार्य बच्छा आप एना टेंट में भी बहुत थाओं आएगा यह तो याद कर लो है एक्जाम में कुश्य आता है अगर इसकी वैल्यू एकस है इसकी वैल्यू टू एकस होगी बात खतम कि सीवी कॉट से इसेंटर पर जो एंगल गिर रहा है और जो सेर्कम फरेंज पर रहे दोड़ा सब बाहर चला के इंचारा सब्सक्राइब बाहर गिर रहा है उनकी सब्सक्राइब कर लोगा याद कर लो ठीक है फिर मैंने कहा सर साइक्लिक क्वाडिरेटल क्या होता है तो बच्चों ने कहा सर एक सर्गल के इंदर अगर बना दे तो इसके अंदर एक बहुत इंपोर्टन प्रॉपर्टी होती है कि सर अगर अगल अप्वोजिट वाले होते हैं जो ए और सी इनका सम वनेटी होता है फिर हमने बोला कि सर एक और चीज़े रूखो इसमें नहीं है मैं बता आतो हूं यहाँ पर इसमें नहीं दि इस से कैसे लेट करता होगा तो मतलब यह और यह पूइंट यह नहीं दिखा हुआ है यह लिकिन लेकिन पता रहा हूं यह उपता है जात कर ठीक है चल अब आते हैं फिकर दिया हुए है एंगल एलग सी अब सी यह दिया है आपको 20ग सब्सक्राइब होना चाहिए यह सब्सक्राइब होना चाहिए यह सब्सक्राइब नेक्स पर चलते हैं एंगल a b o a b 20 a TV ACB निगाना है यह निकालना है तो पहले दा पहले बोलों के सार यह और यह बराबर स्थ इवी होगा चलते हैं ना एंगल ओ अबी इक्वश्वाइंगल ओ ओ पी एपटी क्यूं ओ एक्वार्टी क्यूं ओ एक्वश्ट टो बीइडियक्ल रिडियस तो अगल एक टो अगल एक एक ट्वन एक ट्रेट ट्रेट डिग्री यह तो यह कितना होगा वह एक्स्य टू एक टू आप लोगे अंगल एक ट्रूब एक्वेल स्टू हाफ ओंगल ओ ए ओ बी तो आप बोलोगे हाफ ओ भी बोले तो एंगल एटीबी इस इक्वेल स्टू पचास दिगरी जो की आंशर है एक लियर है आसान वेश्चन है चलो आगे चलते हैं अगले कोश्चन पर कोड्रिलेटरल अबीश्टी इसक्राइब दिया स से चलो सब्सक्राइब बना है एक सरकल है एक कोड्रिलेटरल बना तरकल के अंदर ही एडी डियमेटर धी ए-डी-पी ए-डी-ए-डी-डी-ची ये एंगल दिया है कितना वन सर्टी डिखरी ठीक है बी-ए-ए-सी निकालना भी ए-सी ओ माई-गाड ये क्या गराए पी-ए-स का है कि अच्छिक समझ रहो क्या हाँ रहा है और विद यह अगल अब बहुत जहां सबढ़ना यह इंगल राटी तो होगा अपको लोगे एंगल डीप लटी प्लस आंगल वी इस इको और शुवन एटी उना चाहिए एंगल दी अब बताओ तर यह क्या है डाइमिटर डाइमिटर से कोई भी एंगल होगा तो आप बोलोगे एंगल एसी बीजिक्वल्स टू कितना है 90 डिगरी हाँना यह तो एंगल बी एसी कितना ओगा आप बोलों के दे माइनल न्युक्ती प्लास 90 व्याश दिद्धर यह और यह गया तो 40 पुर्ट टिंग रिसरी यह एंगल हागया 40 डिक्री अ ठीक है किलिया रहे बार्डन कोश्चा से यार याद कर लो इसको नमें लो बहुत अच्छा कोश्चिन शालिया ए ओ बी स्री ओ ए बी ओ ए बी ओ ए बी ओ ये वाला एंगल है आए 57 तो यह पूरा कितना हो गाशना तो यह पूरा कितना होगा 57 57 57 दर वाला निकाल सकते हो क्यों निकालना क्या है अचाइव दोनों निकालने है पी ओसी पैले बी ओसी प्योच्छ तेवी आफ तो करते छ पिखर आप कि अत्रीम इस इम्हें फेप्टी सेवन प्रिप्टी निकाल नोगे टो आप यह मैनेज सिप्टी सेवन प्लास प्लास-पिप्टी सेवन विटा यह जोगा एक प्लीम कुछ सीुदा यह तॉदा बंवन पुर आइनस मने टी इतना आगी विटा आप बोलो ह तो यह जाएगा 180 माइनर है थर्टी फ्लस थर्टी ना इंगल सब रॉपर्टी लगा दोगे ना तो यह जाएगा सा 30 30 120 यह नो एंगल लिकल गए यह कुशन आपकी लाइफ ठीक है फुर्शन दिया है एक डायमेटर है पता है सबको दिखाई दिखाई दिरा है फिर दिस वी कॉल्ड देंटर ओ और एक प्रपेंट पैरलल एक पैरलल दियो है अब यह भी इस दिख रही है वी ओसी कितना हो को कि यह एक कॉड है आदे अ कि strengths handed सौरीव फूलू खाली और सौरी यह कॉड है इससे एंगल गिररे मीश तो ही अदेवल यह दौल दॉन हो जाएगा डबल हो जाएगा yes or no double हो जाएगा बच्चो I hope बिल्कुल क्लियर रही है है ना यह आपका डबल हो गया तो आप बोलो के बी ओसी कितना हो गया सर सर बी ओसी हो गया हमारा है कि अगला कुष्यन भी ओसी इसे वाओ अब समझना यह यहले कॉड को लो इसे वाले यह वाले एंगल वैसे कुछ नहीं लग रहा है है अब समाजना आगे अपको ना डियो से निकाल ने काल ने का तरीका चाहिए पहले यह 40 हो गया डी ओ सी यह ना यह कितना होगा बता पॉट्टी होगा यह भी एस और लो पॉट्टी होगा यह भी तुक्त देखो इसी के साब स इसरे इंगल गिर रहा है और समझना और भी तरीके बताता हूं चलों इसको छोड़ तो भी यह तो फॉट्टी होई गया यह पॉट्टी अपने आप हो गया यह लिए पॉट्टी तो यह कित ता हो जागा बच्चो बीयोसी पूचो पॉट्टी प्रस्टी यह जागा रेड होगा के नहीं कि अब बोलो है कि हो गया मेरा अंड्रेट डिग्री ठीक है नेक्स पीट अब देखो पर ने जो निकाल दिए वह लिए हंड्रेट है पॉट्टी पॉट्टी अप क्या मुलाए नर्डेट इस इदी एस यह वाला तर यह वालो यह किसे निकाल ने तर देखो ने माइशं मेरी लिए रिकल किया 40 द्वियनिकल के 20 जाना अब आपके पास एक तरीका है इसको निकालना है ना सो आप किया सकते हो इस वाले कॉड्से एंगल गिर रही कोड़े कोड़ तो नियुक्त देखना याँ ने तो यह कितना पचास निग रही तो बन गया बहुत असान है सरी यह कोड़का खेले वैसा आपको गुमराहा करने के लिए कुछ चीजह दिये तो इस पर गुमराना होना ठीक है तो हो गए तो अभी प्ष़ले क्वेश्चन में आपने निकाला 50 है और ये तो 20 ही से ही पहले से 50 20 70 तो ये कितना हो गया 110 तो बोलो के सब्सक्राइब तो बहुत ही हल्वा कुश्य था बास्ट समझना था बाकी तो यह बहुत आसान था आई होग के लिया रहे सब को ठीक है चले तो यह आप लोगों के माइंड मैफ जो बच्चे इसल में पढ़ रहे हैं उनको तो पता हिए जो नहीं है वह यह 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 डाउनलोड कर लो तो आपके एक्जाम के लिए बहुत जरूरी है और हम आएंगे सारे चीज़ी यह दिए हुए ठीक है तो इस बरी इंपोर्तन टू यू सारी अगेरा सब दिया हुआ इसके अंदर ठीक है तो यह आपके पॉइंट आप ब्लक्र विए बहुत इंपोर्टन थे ठीक है तो मेरी झाल झाल